Hello guys, welcome to my channel. Guys यहाँ पे हम एक पेपर सॉल्व करने वाले हैं जो आपका होने वाला है DFCCIL का, जो अभी हाल ही में एग्जाम है सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस तीस में, तो उसी के लिए Practice set 1 है। तो यहाँ पे इससे पहले मैंने बोला था कि अगर आपका रिस्पांस अच्छा आता है तो मैं सारे के सारे Practice set आपको करा दूंगा। लगभग 15 Practice set आपको इस चैनल पे मिल जाएंगे अगर रिस्पांस आपका अच्छा आता है तो। अगर चाहिए तो कमेंट में जरूर बताइए, क्योंकि समय आपके पास कम बचा हुआ है, सिर्फ और सिर्फ 10 दिन का समय बचा हुआ है। इस एग्जाम में टोटल 120 प्रश्न आपके एग्जाम में आने हैं, तो 120 के 120 प्रश्न यहाँ पे करने वाले हैं। ये 2021 का एकदम अपडेटेड है, यानी कोई भी यहाँ पे पुराना प्रश्न आपको देखने को नहीं मिलेगा। जिसके ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस हैं वही आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा इस Practice set से। तो चलिए देख लेते हैं यहाँ पे सबसे पहले प्रश्न। तो गाइस यहाँ पे सबसे पहले जी के प्रश्न लेते हैं। तो कहता है कि हड़प्पा सभ्यता के एक हिस्से लोथल की खुदाई किसके द्वारा करी गई थी। देखिए हड़प्पा सभ्यता का एक जो स्थल है लोथल, जो गुजरात में पड़ता है, उसकी यहाँ पे खुदाई करी गई थी एस आर राव के द्वारा। याद रखेंगे एस आर राव के द्वारा इसकी खुदाई करी गई। क्वेश्चन नंबर 2 कहता है कि दिल्ली में अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल की अवधि क्या थी। तो अलाउद्दीन खिलजी की शासनकाल की जो अवधि थी वो थी 1296 से लेकर के 1316 तक। याद रखेंगे 1296 से 1316 तक अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल की अवधि थी। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखें तीसरा कहता है, बहुत ही आसान प्रश्न है। बोला गया कि वास्को डिगामा एक पुर्तगाली अन्वेषक ने डैश वर्ष में भारत के समुद्री मार्ग की खोज करी थी। तो भारत के समुद्री मार्ग की खोज किसने करी थी, कब करी गई थी? 1498 में। सभी को पता होगा 1498 इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 4 देखें तो कहते हैं कि डेन्यूब नदी का उद्गम किस देश में माना जाता है। तो सभी को पता है कि डेन्यूब नदी आपने सुन रखा है, यूरोप की एक नदी है, तो यूरोप में है जर्मनी। जर्मनी कंट्री की यहाँ पे उद्गम माना जाता है, यहाँ से डेन्यूब नदी निकलती है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे अगला देख लेते हैं, 5 की बात करते हैं। तो 5 में सूची 1 को सूची 2 से मिलान करना है, वो यहाँ पे हम जल्दी से इसका देख लेते हैं। तो 5 में अगर ध्यान से देखें तो आपका क्या हो जाएगा, मानसूनी वन जो है वो होते हैं सागौन और साखू। सागौन और साखू जो है ये मानसूनी वन है। फिर कहता है कि यहाँ पर विषुवत रेखी वन में आता है आपका महोगनी और रोजवुड। भूमध्य सागरी वन में क्या आएगा, वो आता है आपका आलू बुखारा और जैतून। फिर कोटधारी वन में आता है चीड़ और फर। तो ये इसका राइट आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 6 देखें, 6 में कहता है कि भारत का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है। तो देखिए भारत का जो सबसे ऊंचा बांध है वो टिहरी बांध है, याद रखेंगे टिहरी बांध है, और ये जो विश्व का 5वें नंबर का सबसे ऊंचा बांध है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे सातवां देखिए, सातवां कहता है कि मिश्रित अर्थव्यवस्था से तात्पर्य क्या है। तो भारत की कौन सी अर्थव्यवस्था है, भारत की एक मिश्रित अर्थव्यवस्था है। इसका तात्पर्य यह होता है कि सार्वजनिक एवं निजी क्षेत्र का सह अस्तित्व ही मिश्रित अर्थव्यवस्था कहलाता है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखें 8 में कहता है कि उन्नीस सौ में नई उदार नीति के परिचय के साथ भारतीय अर्थव्यवस्था ने इसके अलावा निम्नलिखित सभी के माध्यम में मौजूदा आर्थिक समस्याओं को संबंधित किया था। तो आठ का राइट आंसर क्या है, वो हो जाएगा औद्योगिकरण। औद्योगिकरण यानी कि देखिए उन्नीस सौ इक्यानवे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर जो आपका निजीकरण, वैश्वीकरण, उदारीकरण ये सब कुछ भी चालू किया गया था, लेकिन इसका राइट आंसर क्या होगा, औद्योगिकरण। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे नौ देखिए तो नौ बहुत ही आसान है, कहता है कि संविधान सभा द्वारा भारतीय संविधान को कब पारित किया गया था। तो संविधान सभा द्वारा जो भारतीय संविधान को पारित किया गया, सभी को पता होना कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास में इसको पारित किया गया था, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे अगला देख लेते हैं, कहता है कि राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में कितने सदस्यों को नामित किया जा सकता है। तो राष्ट्रपति द्वारा जो राज्यसभा में सदस्य नामित करते हैं वो होते हैं बारह। फिलहाल इसका कॉन्सेप्ट जो है आंग्ल इंडियन वाला वो ख़त्म किया जा चुका है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए तो कहता है कि ऊर्जा की एसआई यूनिट क्या है। तो ग्यारह की बात करें तो ऊर्जा की एसआई यूनिट होती है जूल, याद रखेंगे ऊर्जा की एसआई यूनिट है जूल। क्वेश्चन नंबर बारह कहता है कि वह ताप जिस पर कोई ठोस वस्तु अपनी ठोस अवस्था से द्रव अवस्था में परिवर्तित हो जाता है क्या कहलाता है। तो गाइस देखिए बारह का राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी, गलनांक कहलाता है। अगर कोई ठोस वस्तु अपनी ठोस अवस्था से द्रव में परिवर्तित होती है तो वह गलनांक पॉइंट होता है, मेल्टिंग पॉइंट होता है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखिए थर्टीन कहता है कि चींटियों के अध्ययन को क्या कहते हैं। सभी को पता है मर्मिकोलॉजी, यानी कि मर्मिकोलॉजी में हम चींटियों का अध्ययन करते हैं। जल्दी जल्दी हम इसलिए करा रहे हैं क्योंकि समय आपके पास कम बचा है और यहाँ पे प्रैक्टिस आपको ज़्यादा करनी है। वीडियो को लाइक जरूर करें, लोगों के पास शेयर करें ताकि ज़्यादा रीच आएगी तभी वीडियो बनाने का मन करता है, सभी को पता है। क्वेश्चन नंबर चौदह देख लेते हैं। चौदह में कहता है किस राज्य ने मेडिसिन फ्रॉम द स्काई नाम से एक महत्वाकांक्षी योजना शुरू करी। तो मेडिसिन फ्रॉम द स्काई के नाम से योजना शुरू करी गई है तेलंगाना में, याद रखेंगे तेलंगाना ये भारत का सबसे नवीनतम राज्य है, दो हज़ार चौदह में जो बना था। क्वेश्चन नंबर पंद्रह कहता है कि उष्णकटिबंधीय चक्रवात ताउते का नाम किस देश के द्वारा निर्धारित किया गया। तो ताउते ने अभी हाल ही में बहुत तूफान मचाया था। तो यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा म्यांमार, म्यांमार के द्वारा दिया गया था ताउते का नाम। क्वेश्चन नंबर सोलह, सोलह में देखिए अब क्या है, मैथ के कुछ प्रश्न देख लेते हैं, ठीक है। तो कहता है आपका कि पहली पैंतीस सम प्राकृतिक संख्याओं के गुणनफल में दहाई के स्थान पर कौन सा होगा। तो देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। वो कैसे हो जाएगा, सम संख्या में दस भी आता है और बीस भी आता है। तो यहाँ पे देखिए अगर आप इनको मल्टीप्लाई करें, किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे आप जीरो वाले डिजिट को, यानी कि दस से किसी को मल्टीप्लाई करेंगे क्या लास्ट में आपको जीरो ही मिलेगा, तो जीरो इसका दहाई अंक हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह कहता है कि एक सभा में आठ उपस्थित व्यक्ति हैं, सभा के अंत में सभी ने एक दूसरे से हाथ मिलाया, तो सभा के अंत में कितनी बार लोगों ने हाथ मिलाया। देखिए ऐसा प्रश्न बहुत बार आता है। तो टोटल कितने आठ लोग हैं, तो इसका एक फार्मूला होता है N N minus one upon two होता है, ठीक है। तो एन कितने आठ लोग हैं, यहाँ पे अगर ये घटा देंगे सात हो जाएगा, तो आठ सत्ती छप्पन बटे दो क्या हो जाएगा अट्ठाईस, ठीक है। अट्ठाईस लोग यहाँ पर, मतलब अट्ठाईस बार ये लोग हाथ मिलाएंगे एक दूसरे से, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखिए अट्ठारह कहता है कि एक परीक्षा में पाँच छात्र ए बी सी डी उपस्थित हैं, यदि सी को बी से पाँच अंक कम मिले, डी को बी से दस अंक अधिक मिले तो ए से बी को बीस अंक। देखिए पूरा क्वेश्चन आप पढ़ लीजिए आराम से, वीडियो पॉज करके, बहुत समय है आपके पास। अब यहाँ पे देख लेते हैं क्या कहते हैं। तो बी को कितने अंक मिले, बी को मिले हैं चालीस। देख लीजिए बी को अंक मिले चालीस। फिर कहा गया यहाँ पर कि अब देख लेते हैं इसमें, अब बोला डी को बी से दस अंक मिले, डी का कितना हो जाएगा, डी को देखिए बी का चालीस है तो डी का कितना हो जाएगा, क्योंकि दस ज़्यादा मिले तो पचास हो गया। अब यहाँ पे कहता है कि ए को अंक कितने मिले, यही पूछा गया है। तो ए को कितने अंक मिलेंगे, तो ए को कितने मिलेंगे, इसको ध्यान से पढ़िए। तो यहाँ पे देखिए जो आपका डी है, डी को यहाँ पे मिलाकर ए को अंक मिले हैं तो पचासी हो जाएंगे, और उसके बाद यहाँ पे बीस अंक इसको और मिल रहे हैं, ये देखिए, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, सत्तर इसका राइट आंसर हो जाएगा। बहुत ही आसान, थोड़ा सा घुमाने वाला है लेकिन आसान है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देख लेते हैं, तो बहुत ही आसान है। तो बोला गया है छत्तीस और इक्कीस तो क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा इसका, और यहाँ पे नौ हो जाएगा तो सभी को पता है, तो एक बटा नौ हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर छः में से एक चला जाएगा, नीचे यहाँ पर बेस आपका सेम है, तो क्या हो जाएगा पाँच बटा नौ इसका राइट आंसर है, बी आपका राइट आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे बीस देख लेते हैं। बीस में बोला गया कि सबसे छोटी संख्या कौन सी है, तो इसमें सबसे छोटी संख्या कौन सी है बताना है, सभी को काट पीट के देख लेना है आपको। तो बीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी आ जाएगा, चौदह बटे तैंतीस इसकी सबसे छोटी संख्या हो जाएगी। इक्कीस में देखिए, इसको आपको अपना आप सॉल्व कर लेना है क्योंकि ये सॉल्व करना है सिर्फ और सिर्फ इसमें। तो इसका आंसर बता देता हूँ, आप इसको अपने आप सॉल्व कीजिए। तो आज zero point zero zero one इसका राइट आंसर आएगा। अब यहाँ पे कहता है किसी संख्या का साठ परसेंट का पच्चीस परसेंट या दस पॉइंट पाँच है तो वह संख्या क्या होगी, इसमें आपको एक्स मानना है तो एक्स का क्या करेंगे, साठ परसेंट बोला गया है। फिर कहता है उसी का यहाँ पे पैंतीस परसेंट इसको अपन हंड्रेड कर लेंगे। फिर यहाँ पे हो जाएगा दस पॉइंट पाँच, बोला दस पॉइंट पाँच, बस ये इक्वेशन बन गई। अब इस इक्वेशन को आप आराम से सॉल्व कर सकते हैं। मेरे फ़ोन में इतना स्पेस है नहीं कि आपको दिखा पाऊँ पूरा सॉल्व करके, लेकिन अब इक्वेशन बन गई, बचे क्या, सिर्फ सॉल्व करना बचा है। तो इसको काट पीट के आप सॉल्व कर सकते हैं, ये जीरो नहीं कटेगा, मतलब आप अपने का सॉल्व कर लीजिएगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बाईस का वो निकल कर सामने आएगा ए, यानी कि टोटल पचास इसका राइट आंसर आएगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखिए, क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य का अनुपात है, ऐसे प्रश्न बहुत पूछे जाते हैं। तो क्रय और विक्रय मूल्य का जो अनुपात है पाँच अनुपात छः है, तो लाभ का परसेंट क्या होगा। अब देखिए यहाँ पे क्रय और विक्रय के डिफरेंस कितना एक है, तो क्या हो जाए, देखिए यहाँ पे डिफरेंस जब लाभ निकालेंगे तो क्या देखेंगे कि कितने में बेची गई और कितने की वस्तु थी, तो उसी में से माइनस करें तभी तो लाभ निकलता है। तो विक्रय माइनस यहाँ पे क्रय मूल्य करेंगे लाभ आ जाएगा, तो क्या हो जाएगा, एक आएगा, ठीक है, देखिए एक आ जाएगा। फिर यहाँ पे देख लेते हैं अब क्या कहते हैं, नीचे क्या रखते हैं, नीचे हमेशा क्रय मूल्य रखे, क्रय मूल्य पाँच था, गुणा सौ कर देंगे तो क्या हो जाएगा ये, ठीक है, ये कट जाएगा, तो टोटल मिला के बीस परसेंट आपका राइट आंसर आएगा, बीस परसेंट आपका राइट आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देख लेते हैं चौबीस, चौबीस में बोला गया कि एक क्लब ए ने एक सीजन में खेले गए पहले साठ मैचों में से तीस मैच जीते हैं। क्लब ए को उस सीजन में चवालीस परसेंट की यहाँ पर दर हासिल करने कितने अंतरिम न्यूनतम मैच खेलने चाहिए।
तो गाइस थोड़ी सी टेक्निकल प्रॉब्लम आ गई थी। क्वेश्चन नंबर अगला देख लेते हैं। पच्चीस के तहत लगाते हैं तीन संख्याओं का योग छियानवे है, तो इन तीन संख्याओं में सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी। अब यहाँ पे बोला कि तीन संख्याओं का योग छियानवे है लगातार। अब यहाँ पे देखिए पहली संख्या x मान लेते हैं, दूसरी संख्या x प्लस वन मान लेते हैं, तीसरी संख्या x प्लस टू मान लेते हैं। अब यहाँ पे हमने तीन संख्याएं मान ली। अब बोलता है कि इसका योग जो है नाइन्टी सिक्स है, तो यहाँ पे x plus x minus x plus one, यहाँ पे फिर इसको ब्रैकेट में फिर प्लस कर एक्स प्लस टू, फिर यहाँ पे इज इक्वल टू कितना करेंगे नाइन्टी सिक्स हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे ये इक्वेशन मिल गई, इक्वेशन आपको सॉल्व करने लेनी है क्योंकि इतना तो आप कर ही सकते हैं। तो पच्चीस का राइट आंसर क्या आ जाएगा, सी, यानी कि तैंतीस आ जाएगा। आप इस इक्वेशन को अगर आप सॉल्व करेंगे तो क्वेश्चन देखिए मैं पूरा का पूरा एक सौ बीस प्रश्न कराऊंगा, ये मत समझिएगा कि मैथ प्रश्न यहाँ पे हो रहे हैं तो वीडियो छोड़ के भाग जाएँ। छब्बीस में क्या कहेगा, छब्बीस में कहेगा क्रमागत तीन विषम संख्याओं का योग इन संख्याओं में से पहली संख्या की तुलना में छत्तीस अधिक है, तो मध्य संख्या क्या होगी। तो गाइस यहाँ पे देख लेते हैं। अब यहाँ पे बोला है कि मध्य संख्या क्या हो, तीन विषम संख्याओं की बात कर रहे हैं, तो विषम संख्याओं में क्या हो जाएगा। अब यहाँ पे देख लेते हैं, तो क्या मान लेते हैं क्रमागत तीन विषम संख्याओं का योग, तो पहली कौन सी मान लेते हैं, पहली मान लेते हैं एक्स प्लस वन, फिर यहाँ पे विषम संख्या की बात करें तो एक्स प्लस थ्री, फिर यहाँ पे एक्स प्लस फाइव। अब यहाँ पे बोला है कि इसकी संख्याओं में पहली संख्या की तुलना में छत्तीस अधिक है। अब यहाँ पे इस इक्वेशन को आपको बना लेना है और आपका राइट आंसर इससे निकल आएगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देख लेते हैं सत्ताईस कहता है कि निम्न में दी गई संख्याओं में सबसे बड़ी संख्या कौन सी है। तो सत्ताईस में देखिए सबसे बड़ी संख्या आपको बताना है, तो ये तो बहुत ही आसान है, सबका आपको सिर्फ स्क्वायर कर देना है। तो आप इसका स्क्वायर करेंगे देखिए आपका डी आपका आ जाएगा, क्योंकि सबसे ज़्यादा यहाँ पे इसका जो है वैल्यू आएगी। सबको स्क्वायर कर लेना, सभी को पता है इसका राइट आंसर यही आ जाएगा। बहुत ही आसान सा प्रश्न था। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस में देखें, अट्ठाईस कहता है यहाँ पर इस तरीके की वैल्यू दी, इसका मान क्या होगा। इसका व्युत्क्रम कर देंगे। व्युत्क्रम कैसे किया जाता है, नीचे वाली संख्या को साइन चेंज करके ऊपर गुणा कर देंगे तो आपका यहाँ पे व्युत्क्रम आ जाएगा। तो इस तरीके से है यहाँ पर ये वैल्यू। फिर यहाँ पे देखिए अब क्या करेंगे, अब यहाँ पे इसका साइन चेंज करेंगे, minus five minus root three upon minus five minus root three, ये हो गया आपका। तो इसको आप सॉल्व कर लेंगे तो आपका राइट आंसर आ जाएगा। इसको सॉल्व करना बहुत आसान होता है। तो अट्ठाईस का राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, यानी चार माइनस रूट फिफ्टीन इसका राइट आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देख लेते हैं उनतीस कहता है, उनतीस में देखिए ये आपका ट्रिक से ही, ये ट्रिक रहती है इसकी, ये बहुत ही आसान, तो इसको कर लीजिएगा तो इसका राइट आंसर दो आ जाएगा, याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखिए तेरह, तेरह में बोलता है कि तेरह परिणामों का औसत सत्तर है, तो इस तरह में क्या करते हैं हम टोटल निकालें, तेरह सत्तर इक्यानवे नौ सौ दस हो जाएगा। फिर यहाँ पे कहते हैं प्रथम सात औसत जो प्रथम सात का औसत है वो कितना है, पैंसठ हो जाए। तो पैंसठ गुणे फिर क्या कर लेंगे हम यहाँ पर प्लस इसमें करेंगे पैंसठ, नहीं प्लस नहीं करेंगे इसमें, तो क्या हो जाएगा सात का औसत, ये माफ़ कीजिए टोटल तेरह की बात कर रहे हैं, तो सात का औसत पैंसठ है, तो सात गुणा पैंसठ करेंगे। फिर यहाँ पे क्या करेंगे सात अंतिम सात का, अब पहले सात का है अंतिम सात का बीच का पूछा है बेसिकली, तो इन दोनों को जोड़ेंगे तो पचहत्तर गुणे सात, ठीक है, तो पचहत्तर गुणे सात और सात गुणे पैंसठ, इन दोनों का मल्टीप्लाई करके हम नौ सौ दस में से अगर माइनस कर देंगे तो इसका राइट आंसर आसानी से आ जाएगा। तो तीस का राइट आंसर आपका हो जाएगा। चलिए ऑप्शन देख लेते हैं। तो इसका सत्तर राइट आंसर आएगा गाइस, देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे थर्टी वन कहता है कि निम्नलिखित शब्दों को एक तार्किक एवं अर्थपूर्ण क्रम में दर्शाना है। तो यहाँ पे देखिए तार्किक और अर्थपूर्ण क्रम क्या होगा, तो यह हो जाएगा सबसे पहले क्या आता है गाइस, वो आता है मिलीमीटर, याद रखेंगे सबसे पहले मिलीमीटर आता है, ठीक है। अब यहाँ पे इसके बाद क्या आएगा, सेंटीमीटर आता है, फिर यहाँ पर आपका डेसीमीटर आता है, फिर आपका मीटर आता है, उसके बाद यहाँ पे क्या आता है, हेक्टोमीटर आता है। तो आपका क्रम जो है सार्थक वो सही हो जाएगा सी वाला, यानी कि तीन पाँच दो एक चार, इस तरीके से आपका सही हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिएगा इसके बाद क्या है, इसके बाद आपको रीजनिंग के प्रश्न दिए हुए हैं, ठीक है। तो रीजनिंग के बहुत सारे प्रश्न आपको एग्जाम में ज़्यादा देखने नहीं मिलेंगे, लेकिन दस या बारह प्रश्न आपके रीजनिंग के आने हैं। तो रीजनिंग को हम लास्ट में ले चलते हैं, उससे पहले आपको हम जीके और आपका कस्टमर रिलेशनशिप जो मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है उसके प्रश्न यहाँ पे हम आपको करवाते हैं। तो गाइस रीजनिंग को हमने दिया है थोड़ा सा पोस्टपोन कर दिया कि लास्ट में कराएंगे, तो उससे पहले साइंस के प्रश्न देखें। साइंस आपके एग्जाम में बहुत आने वाली है D F C C I L के। अब छियालीस में क्या कहता है कि आपका आयतन की इकाई क्या होती है, तो सभी को पता है घन मीटर होती है। आयतन यानी कि वॉल्यूम को जो इकाई होती है एसआई यूनिट है वो घन मीटर होती है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस देखिए, वह कौन सी भौतिक मात्रा है जिसका आयाम एम एल स्क्वायर टी, ठीक है, माइनस टू स्क्वायर ये होती है। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सैंतालीस का वो हो जाएगा एक किया गया कार्य जो होता है इसकी यहाँ पर आपको जो मिल रही है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखिए अड़तालीस कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ एक ध्वनिक है, जो सोनोरस होते हैं वो कौन से होते हैं, यानी कि उस पर साउंड करता है बिल्कुल, अगर आप उस पर थोड़ा सा भी नॉक करते हैं वो साउंड करता है। तो क्या जो लोहा, लोहा देखिए आपको टन टन की आवाज़ आती है, इसको आप साउंड करते हैं तो ये होता है सोनोरस प्रॉपर्टी होती है इसकी। क्वेश्चन नंबर है फोर्टी नाइन देखिए कहता है कि जब जल जमता है तो इसका घनत्व क्या हो जाता है। जी देखिए जब पानी जम जाता है तो इसका घनत्व क्या हो जाता है, घट जाता है। याद रखेंगे घनत्व इसका घट जाता है, तभी यहाँ पर देखिए पानी के ऊपर बर्फ तैरता है। क्वेश्चन नंबर पचास कहता है कि आकाश का रंग नीला दिखाई देने का कारण क्या होता है, तो आकाश का रंग जो है नीला होता है, इसका कारण क्या है। पचास का राइट आंसर हो जाएगा बी, यानी कि प्रकाश का प्रकीर्णन इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि देखिए यहाँ पे सूर्य का प्रकाश तो वाइट होता है, उसके बाद वहाँ पर जो सूर्य का प्रकाश ट्रेवल करता है तो बहुत सारे आपको छोटे छोटे पार्टिकल मिलते हैं एटमॉस्फेयर में, वहीं से यहाँ पर ये प्रकाश का प्रकीर्णन हो जाता है जब हमका आकाश रंग नीला दिखाई देने लगता है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे इक्यावन देखे तो कहता है कौन सी प्रक्रिया एक रासायनिक परिवर्तन है, तो इक्यावन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, पहला ही हो जाएगा, पौधों में प्रकाश संश्लेषण रासायनिक प्रक्रिया है, बाकी सारे के सारे यहाँ पे फिर से प्राप्त किए जा सकते हैं, यानी कि सब भौतिक परिवर्तन है।
क्वेश्चन नंबर बावन कहता है कि परमाणु बम बनाने के लिए सामान्यतः निम्नलिखित में से किस तत्व का उपयोग किया जाता है? जो परमाणु बम होते हैं उनको बनाने के लिए हम क्या करते हैं, यूरेनियम का प्रयोग करते हैं। यूरेनियम आप सभी को पता है कि बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर ये क्या होता है, रेडियो एक्टिव है। क्वेश्चन नंबर तिरपन देखें, कहता है शुद्ध पानी का पीएच क्या होता है? तो शुद्ध पानी का जो पीएच होगा वो सात के आसपास होगा। क्यों? देखिए सात पे जो होता है क्या होता है, बिल्कुल न्यूट्रलाइज होता है, ना तो एसिड में आता है ना बेस में आता है। अब यहाँ पे सात के ऊपर जाएंगे तो बेस बढ़ेगा, ये पीएच वैल्यू यानी कि हाइड्रोजन ऑफ पोटेंशियल होता है यहाँ पर पीएच का फुल फॉर्म। अब यहाँ पे इसके नीचे आएंगे तो क्या हो जाएगा, एसिड में आ जाता है। फिर अगला क्वेश्चन कहता है चौवन में कि लाफिंग गैस क्या है? तो लाफिंग गैस क्या है वो देख लेते हैं। सभी को पता है कि नाइट्रस ऑक्साइड गैस जो है लाफिंग गैस के नाम से जानते हैं इसको, ठीक है। तो एन टू ओ इसका फार्मूला भी होता है। क्वेश्चन नंबर पचपन कहता है कि वॉशिंग सोडा क्या है? तो पचपन में देखिए वॉशिंग सोडा था सोडियम कार्बोनेट, सोडियम कार्बोनेट ये वॉशिंग सोडा है। और यहाँ पे सोडियम बाइकार्बोनेट ये क्या है, ये खाने वाला सोडा है, याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे छप्पन कहता है कि अंगूर की खेती करने या संवर्धन को निर्मित किस नाम से जाना जाता है? तो अंगूर की खेती को हम किस नाम से जानते हैं, सभी को पता है किसके नाम से जानते हैं, विटीकल्चर के नाम से जानते हैं। तो छप्पन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, विटीकल्चर। वीडियो को लाइक जरूर करते रहेगा, वीडियो कमेंट में जरूर बताएं कि आपको Practice set और चाहिए कि नहीं चाहिए, वरना मैं इतने पे ही ख़त्म कर दूंगा। क्वेश्चन नंबर सत्तावन कहते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा पुरुषों की तुलना में महिलाओं में बहुत कम होता है? तो महिलाओं में जो बहुत कम होता है वो क्या होता है, तो सत्तावन का राइट आंसर हो जाएगा डी, यानी कि जो कलर ब्लाइंडनेस होती है वो मैक्सिमम जो है वो मेल्स में होती है, फीमेल में नहीं होती है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखिए अट्ठावन कहता है कि सीकम पाचन क्या काम आता है? तो सीकम पाचन के काम आता है। तो अट्ठावन में देखिए क्या होता है, सेलुलोज पाचन के काम आता है। सीकम जो होता है सेलुलोज पाचन के काम में आता है। क्वेश्चन नंबर उनसठ देखिए कहता है रेटिना पर नेत्र द्वारा निर्मित प्रतिबिंब कैसा होता है? जो आंखों पे प्रतिबिंब बनता है वो कैसा होता है? तो उनसठ का राइट आंसर क्या हो जाएगा, वास्तविक तो होता है, सभी को पता है, उल्टा होता है और छोटा होता है। उल्टा क्यों होता है? क्योंकि देखिए अब आप देखते हैं तो क्या कहते हैं, किसी को जो प्रतिबिंब बनता है जैसे कि मिरर में होता है उस तरीके से आपको देखने को मिलता है कि राइट लेफ्ट में दिखता है, लेफ्ट राइट में दिखता है। अब ये छोटा भी होता है। क्वेश्चन नंबर साठ कहता है कि विटामिन की कमी से रिकेट्स होता है। रिकेट्स सभी को पता है कि डी है, ये हड्डियों का रोग होता है, जैसे कुपोषित लोग नहीं हो जाते हैं तो वही यहाँ पे विटामिन डी की कमी होती है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखिए इकसठ कहता है अब क्या है मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है किस चीज़ के, DFCCIL हिस्ट्री के, और यहाँ पे देखिए भारतीय रेलवे की हिस्ट्री के प्रश्न है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कहता है कि भारत में प्रथम रेल कब चलाई गई थी? सभी को पता है अट्ठारह सौ तिरपन में मुंबई से थाने के बीच में चलाई गई थी। लॉर्ड डलहौजी को इसका श्रेय भी दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे अगला देख लेते हैं। अगले प्रश्न की बात करें तो कहता है कि रेल बजट को आम बजट से कब अलग किया गया था?
देखिए कब पृथक रूप से प्रस्तुत किया गया? तो बासठ का राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। 1924 में क्या किया गया था? रेल बजट को आम बजट से अलग प्रस्तुत किया गया, लेकिन 1917 में फिर से यहाँ पर इसको क्या किया गया है, उसको इसमें सम्मिलित कर दिया गया है, मतलब अब अलग उसका पेश नहीं होता है। क्वेश्चन नंबर देखिए तिरसठ कहता है कि रेलवे स्टाफ कॉलेज कहाँ पर स्थित है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो तिरसठ का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा बड़ौदा में है। बड़ौदा, ये बैंक ऑफ बड़ौदा वाला बड़ौदा है, बड़ौदा में रेलवे स्टाफ कॉलेज स्थित है। क्वेश्चन नंबर चौंसठ देखें तो कहता है कि भारत में राजधानी एक्सप्रेस ट्रेनों का परिचालन किस वर्ष शुरू हुआ था? तो भारत में जो राजधानी एक्सप्रेस ट्रेनों का परिचालन है वो शुरू हुआ था यहाँ पर आपका बी यानी कि उन्नीस सौ उनहत्तर में। याद रखेंगे उन्नीस सौ उनहत्तर में राजधानी एक्सप्रेस ट्रेनों का प्रचालन शुरू किया गया था। क्वेश्चन नंबर पैंसठ कहता है कि रेलवे लाइन की सर्वाधिक लंबाई किस राज्य में है? तो रेलवे लाइन की जो सर्वाधिक लंबाई है वो किस राज्य में, सभी को पता है, ये आपका हो जाएगा उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश में रेलवे लाइन की सर्वाधिक लंबाई। एक प्रश्न आता आता है कि सड़कों की सबसे ज़्यादा लंबाई कहाँ, वो महाराष्ट्र में है, उसमें कंफ्यूज हो जाते हैं बहुत सारे बच्चे। क्वेश्चन नंबर छियासठ कहता है कि सर्वाधिक कंप्यूटरीकृत आरक्षण केंद्र की स्थापना कहाँ पर की गई थी? सर्वप्रथम कंप्यूटरीकृत आरक्षण यानी कि जहाँ पे टिकट आपका बुक होता है, तो अड़सठ छियासठ का राइट आंसर क्या है, वो आपका हो जाएगा बी यानी कि नई दिल्ली में इसकी स्थापना हुई थी सबसे पहले। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखिए सड़सठ कहता है कि किस वर्ष शिवाजी टर्मिनल यानी कि जो बॉम्बे बीटी को विश्व विरासत स्थल में शामिल किया गया था, तो कौन सा वो वर्ष था? तो सड़सठ का राइट आंसर क्या है, डी यानी 2004 में इसको सम्मिलित किया गया था, याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर अड़सठ कहता है कि भारत का सबसे बड़ा रेलवे यार्ड कौन सा है? तो भारत का जो सबसे बड़ा रेलवे यार्ड है गाइस वो है आपका यानी कि मुगल सराय, मुगल सराय रेलवे स्टेशन, जिसको अब यहाँ पर चेंज कर दिया गया है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखिए उनसठ उनहत्तर कहता है कि देश का पहला प्रथम double stack electric container train कहाँ पर स्थापित करी गई है? देश की प्रथम double stack electric container train कहाँ पर है? तो वो क्या हो जाएगा उनहत्तर का राइट आंसर ए जो है न्यू अटेली, कहाँ पर है? महेंद्रगढ़ में, याद रखेंगे महेंद्रगढ़ न्यू अटेली में देश की पहली डबल स्टैक इलेक्ट्रिक। ये क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि D F C C I L का मतलब ही यहाँ पे होता है कि डबल स्टैक ट्रेनें जो होती हैं यहाँ पे जो मालगाड़ी होती है उसी का यहाँ पे पूरा पूरा काम है। क्वेश्चन नंबर सत्तर, सत्तर में कहता है कि सर्वाधिक विद्युत से चलने वाली ट्रेन कहाँ कहाँ पर चलाई गई थी? यहाँ पर देखिए सर्वप्रथम, माफ़ कीजिएगा सर्वाधिक सर्वप्रथम में अंतर जान नहीं मिल रहा, लग रहा है चश्मा लगवाना पड़ेगा गाइज। क्वेश्चन नंबर सत्तर कहता है कि यहाँ पर कि मुंबई वीटी से कुर्ला, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा मुंबई वीटी से कुर्ला के बीच में ये चली थी।
क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देख लेते हैं, कहता है इकहत्तर में कि रेलवे से संबंधित विभिन्न सिग्नल के पीला रंग का अर्थ क्या है। तो पीले रंग का जो मतलब क्या होता है, देखिए जो पीला रंग हो जाता है सिग्नल में उसका मतलब क्या होता है, तो वो हो जाता है यहाँ पर ए, यानी कि सावधान हो जाइए, याद रखेंगे सावधान हो जाइए, अटेंशन का यहाँ पर ये दर्शाता है। क्वेश्चन नंबर बहत्तर कहता है गतिमान एक्सप्रेस का परीक्षण किन स्टेशनों के मध्य किया गया। जो गतिमान एक्सप्रेस है उसका परीक्षण सबसे पहले कहाँ पर किया गया था, वो किया गया दिल्ली से आगरा के बीच। दिल्ली से आगरा के बीच में गतिमान एक्सप्रेस का परीक्षण किया गया था। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे तिहत्तर देखें, कहता है कि देश की प्रथम वातानुकूलित डबल डेकर ट्रेन कब चलाई गई। तो देश की प्रथम डबल डेकर ट्रेन कब चलाई गई, तो तिरसठ का राइट आंसर है आपका सी 2011 में, याद रखेंगे बहुत इंपॉर्टेंट है। 2011 में देश की प्रथम डबल डेकर ट्रेन चली थी, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर कहता है कचरे से ऊर्जा उत्पादन का प्रथम सरकारी संयंत्र कहाँ पर है। तो कचरे से ऊर्जा उत्पादन का जो सरकारी संयंत्र लगा है चौहत्तर का वो है सी, यानी कि भुवनेश्वर में, याद रखेंगे ये उड़ीसा की राजधानी है। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर कहता है कि भारत का सबसे बड़ा रेल ब्रिज कौन सा है। तो भारत का जो इस समय सबसे बड़ा रेल ब्रिज है पचहत्तर का वो है यहाँ पर वेम्बनाड रेल ब्रिज। कहाँ पर है, केरला में है, याद रखेंगे। आपने देखा होगा अगर आपने चेन्नई एक्सप्रेस मूवी देखी है तो उसी तरीके का यहाँ पर एक रेल ब्रिज है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर छिहत्तर कहता है कि मिशन रफ्तार की शुरुआत कौन सी ट्रेन शामिल है। तो मिशन रफ्तार की शुरुआत में कौन सी ट्रेन शामिल नहीं है, तो छिहत्तर का राइट आंसर क्या हो जाएगा, राजधानी एक्सप्रेस। ये मिशन रफ्तार के तहत नहीं है, बाकी अंत्योदय, तेजस, उदय ये सारी के सारी मिशन रफ्तार की शुरुआत में है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे सतहत्तर कहता है कि भारत में डीजल इंजन बनाने का पहला कारखाना कहाँ पर खोला गया। तो डीजल इंजन बनाने का जो पहला कारखाना है वो सभी को पता है सतारा। सतारा कहाँ पे है, महाराष्ट्र में है, याद रखेंगे सतारा महाराष्ट्र में है। यहाँ पे सबसे पहला डीजल इंजन बनाने का कारखाना खोला गया था। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर कहता है कि विश्व की सबसे लंबी रेल सुरंग कौन सी है। तो विश्व की बात कर रहा है तो क्या हो जाएगा, यह सिकॉन सुरंग, याद रखेंगे सिकॉन सुरंग विश्व की सबसे लंबी रेल सुरंग में से एक नहीं, सबसे लंबी ही है ये। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखें उन्यासी कहता है कि रेलवे में सफ़र करने वाले यात्रियों और माल की सुरक्षा जो है सुरक्षा बल की स्थापना करी गई थी। तो उन्यासी का राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। अट्ठारह सौ बहत्तर में या जो आपकी आरपीएफ है उसकी शुरुआत करी गई थी, railway police protection force service. Question number अस्सी कहता है कि भारत में गरीब रथ ट्रेनों का परिचालन कब किया जाता है। तो गरीब रथ ट्रेन जो है उसका परिचालन कब किया गया, तो अस्सी का राइट आंसर है वो आपका बी हो जाएगा, यानी कि दो हज़ार पाँच में गरीब रथ ट्रेनों का परिचालन शुरू किया गया था। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देख लेते हैं, अब कुछ और रीजनिंग के प्रश्न इसमें इन्होंने पूछे हैं, चलिए इक्यासी में देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए एक यहाँ पर आपका सिटिंग अरेंजमेंट का है, तो अब या फिर आप कहें तो इसको भी रीजनिंग में लास्ट में ही लगा देते हैं, क्योंकि यहाँ पर देखिए क्योंकि इम्पॉर्टेंट है जो आपका जीएस और यहाँ पर जो आपका क्या नाम उसका कस्टमर रिलेशन जो सीआरएम है वो उसके प्रश्न ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए इसको भी हम लास्ट में ही करते हैं, रीजनिंग के पहले हम यहाँ पे अगले प्रश्न देख लेते हैं।
तो गाइस यहाँ पे अगले जो प्रश्न है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। वो इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे देखिए जो आपका ग्राहक व्यवहार, उपभोक्ता व्यवहार है, यानी कि क्या कहता है सीआरएम, यानी कि जो आपका कस्टमर रिलेशन और मैनेजमेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है इसके लिए, क्योंकि अगर कोई बंदा इसमें अच्छा स्कोर कर लेगा तो उसका सिलेक्शन यहाँ पे श्योर हो जाएगा। तो गाइस देखिए यहाँ पे एक कहता है कि ग्राहक व्यवहार उपभोक्ता व्यवहार संबंधित है। तो ग्राहक व्यवहार या उपभोक्ता व्यवहार किस चीज़ से संबंधित है? तो देखिए जो आपका सही ग्राहक चुनना, सही प्रक्रिया का निर्माण करना और कर्मचारियों को प्रेरित करना, ये क्या होंगे, ये सारे के सारे उपरोक्त सभी इसके राइट आंसर हो जाएंगे, यानी कि जो ग्राहक व्यवहार है वो सारे के सारे इसके सही हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 102 कहता है कि विपणन संदेश ग्राहकों की इच्छाओं का एक हिस्सा है। विपणन का मतलब क्या होता है, जो व्यापार है यानी कि जो आपका बिजनेस है, तो विपणन संदेश ग्राहकों की इच्छाओं का एक हिस्सा है। तो 102 में क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका अनुमति विपणन। अनुमति विपणन इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 103 देखें तो कहता है कि डैश का क्रय व्यवहार पर सबसे गहरा तथा व्यापक प्रभाव पड़ता है। तो डैश का क्रय व्यवहार यानी कि जब खरीदारी करते हैं उस पर सबसे ज़्यादा व्यवहार पर गहरा प्रभाव पड़ता है, वो किस चीज़ का होता है? तो 103 का राइट आंसर क्या है, वो आपका हो जाएगा यानी कि परंपरागत कारक सांस्कृतिक जो है इसका सबसे ज़्यादा गहरा प्रभाव पड़ता है क्रय व्यवहार पर, याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे अगला कहता है कि 104 में कि सामाजिक आर्थिक प्रणाली ग्रामीण परिवेश परिवारों को डैश व्यापक श्रेणियों में वर्गीकृत करती है। तो देखिए इसको थोड़ा सा आपको डीप में पढ़ना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर ये थोड़ा सा अंडरस्टैंडिंग भी है और उसके साथ साथ कुछ चीज़ें यहाँ पे थ्योरी में भी हैं। तो 104 में देखिए कहता है सामाजिक आर्थिक प्रणाली ग्रामीण परिवारों को डैश व्यापक श्रेणियों में वर्गीकृत करता है। तो 104 का राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा यहाँ पर सी, यानी कि चार व्यापक श्रेणियों में वर्गीकृत किया जाता है सामाजिक आर्थिक प्रणाली ग्रामीण परिवारों को। क्वेश्चन नंबर 105 कहता है कि ग्राहक आधार का कुल योग मूल्य वर्गीकृत किया जाता है। तो ग्राहक आधार का जो कुल योग मूल्य वर्गीकृत किया जाता है वो किसके आधार पर किया जाता है? तो पाँच का राइट आंसर क्या हो जाएगा, अंशधारक मूल्य के आधार पर। अंशधारक मूल्य इसका राइट आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर 106 कहता है कि खरीद निर्णय प्रक्रिया में एक स्तर से अगले स्तर तक जाने वाले प्रतिशत अथवा ग्राहकों की संख्या को कहा जाता है। तो देखिए खरीद निर्णय प्रक्रिया में एक स्तर से अगले स्तर तक जाने वाले प्रतिशत अथवा ग्राहकों की संख्या को क्या कहा जाता है? तो 106 का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, रूपांतरण दर कहा जाता है, रूपांतरण रेट कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 107 कहता है कि ग्राहक की आजीवन खरीदारी जो भविष्य के लाभ के धाराओं के शुद्ध वर्तमान मूल्य को उत्पन्न करती है तो उसको क्या कहते हैं? तो 107 का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ग्राहक जीवन काल मूल्य। ग्राहक जीवन काल मूल्य का अर्थ ही होता है कि भविष्य के लाभ धाराओं के शुद्ध वर्तमान मूल्य को उत्पन्न करती है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे अगला देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर अगला देखें क्या गया कि ग्राहक संबंध बनाने के लिए ग्राहकों के डेटाबेस के निर्माण, आयोजन और उपयोग प्रक्रिया वर्गीकृत की जाती है। अब देखिए जो ग्राहक का संबंध होता है बेसिकली क्या होता है, कस्टमर लोगों को ये अपने साथ बनाए रखने के लिए जिनका डेटाबेस है, जो डेटा तैयार किया जाता है वो यहाँ पर किसके वर्गीकृत किया जाता है। तो 108 का राइट आंसर क्या है, वो आपका हो जाएगा यहाँ पर डेटाबेस विपणन के अंतर्गत ही आता है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखिए 109 कहता है कि वह तकनीकें जो किसी व्यक्ति ग्राहक की सेवा की वास्तविक लागत की पहचान करने की कोशिश करती हैं तो वो क्या होता है। तो वो एक टेक्निक है जो व्यक्ति ग्राहक की सेवा की वास्तविक लागत की पहचान करने की कोशिश करती हैं तो क्या होता है। तो 109 का राइट आंसर है आपका ए, यानी कि क्रिया आधारित लेखांकन। क्रिया आधारित लेखांकन इसका राइट आंसर हो जाएगा। या देखिए क्या होता है ना कि अभी जैसे आप मान लीजिए कोई दुकानदार है तो क्या करते हैं, आप अपने ग्राहकों को पहचानते हैं। तो क्या होता है इसमें कुछ ग्राहक ऐसे होते हैं जो डेली बेसिस पे आते हैं, कुछ ग्राहक ऐसे होते हैं जो कम कम आते हैं, कुछ है जो बहुत एक दो बार आते हैं। तो क्या करते हैं आप इन सबको अलग कैटेगराइज करते हैं, ठीक है, उसकी पहचान करते हैं कि नहीं ये वाला हमारे लिए ज़्यादा वैल्यूएबल है, ये वाला हमारे लिए कम वैल्यूएबल है, तो इसको हम थोड़ा सा ज़्यादा कुछ पॉइंट दें या फिर 5-10 ग्राम एक्स्ट्रा दे दें। तो क्या होता है इसको कहते हैं मार्केटिंग। ये हमारे साथ हमेशा ग्राहक बने रहने की ये कोशिश करते हैं, जो हमारे जो कहते हैं ना कि जो आपका कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट के अंदर तो यही चीज़ बेसिकली सबसे ज़्यादा मैटर करती है कि अपने ग्राहकों को कैसे होल्ड करना है, क्या-क्या चीज़ें उनको एक्स्ट्रा देनी है, कुछ पॉइंट्स वगैरह देने हैं या फिर कुछ डिस्काउंट दे देना है, एक पे एक चीज़ फ्री दे देना है, ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट रहती हैं इसके लिए। क्वेश्चन नंबर 110 जो कहता है वो देख लेते हैं। तो इसमें बोला कि यह उद्यम उपयोगकर्ताओं को बेहतर व्यावसायिक निर्णय लेने में मदद करने के लिए डेटा एकत्र करने, संग्रहित करने, विश्लेषण करने और पहुंच यानी कि एक्सेस प्रदान करने के लिए अनुप्रयोगों और प्रौद्योगिकियों की एक विस्तृत श्रेणी है। तो क्या चीज़ है, देखिए यहाँ पे ये प्रश्न है थोड़ा सा समझने योग्य है, तो ये मत कहिएगा जल्दी जल्दी भागना है हमको, तो थोड़ा समझ के देखिए क्या कहता है कि अब यहाँ पे एक डेटा होता है, उसको संग्रहण करने के लिए उनका उन प्रयोग और विश्लेषण यानी कि पूरा डेटा जो है कलेक्ट होता है, उस उसकी विस्तृत श्रेणी जो है उसको क्या कहेंगे। तो 10 का राइट आंसर है व्यापारिक सूचना, यानी कि जो व्यापारिक सूचनाएं हैं बेसिकली जो हमारे बाजार में हमारा मूल्य है, एक तरीके से क्या कहते हैं हम उनके लिए कस्टमर हैं और उनको सिर्फ हमसे फ़ायदा दिखता है, तो उनका व्यापारिक सूचनाएँ इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 111 कहता है कि मान लीजिए कि उत्पाद ए की आपूर्ति पूरी तरह से लोचदार है, यदि इस उत्पाद की मांग बढ़ जाती है तो, तो क्या होगा। देखिए एक उत्पाद है उसकी आपूर्ति जो है वो पूरी तरह से लोचदार है। फिर कहता है कि यदि इस उत्पाद की मांग बढ़ जाए, तो अगर देखिए मांग बढ़ जाती है उत्पाद की तो क्या होता है, तो 111 में देखिए क्या हो जाएगा, वो संतुलन मात्रा में वृद्धि होगी लेकिन कीमत नहीं बदलेगी। आप देखिए किसी वस्तु की अगर मांग बहुत ज़्यादा है तो क्या होता है कि उसकी कीमत नहीं बदलती है, संतुलन मात्रा में वृद्धि करी जाती है। मान लीजिए कोई चीज़ है आपको बढ़िया क्वालिटी का, जैसे मान लीजिए एप्पल का ही फ़ोन है तो क्या है उसकी कीमत कभी नहीं बदलती है, बल्कि उसकी डिमांड बहुत रहती है। तो क्या नए नए फीचर लॉन्च करते हैं, नया फ़ोन लॉन्च करते हैं, सेल चलाते हैं, लेकिन यहाँ पे कीमत उसकी नहीं बदलती कभी भी। क्वेश्चन नंबर 112 कहता है कि अच्छी मार्केटिंग कोई दुर्घटना नहीं है, बल्कि ये सावधानी पूर्वक बनाई गई योजना और डैश का परिणाम है। तो अच्छी मार्केटिंग क्या होता है, कोई एक्सीडेंटल चीज़ नहीं है, बल्कि ये दिमाग से बनाई जाती है। एक दिमाग जो इसमें यूज किया जाता है, कैसे हमको ग्राहकों को लुभाना है और कैसे क्या चीज़ें करनी है। तो क्या हो जाएगा, ये क्रियान्वयन का परिणाम है। क्रियान्वयन का मतलब क्या होता है, जो हम यहाँ पे क्रिया करते हैं, जो अपने दिमाग से हम चीज़ों को व्यवस्थित करते हैं, उसी का ये परिणाम होता है अच्छी मार्केटिंग। देखिए बहुत सारे लोग जो मार्केटिंग में होते हैं तो वो किस तरीके से आपके दिमाग को घुमा देते हैं, आपको किस तरीके से अपने प्रोडक्ट में फंसाते हैं, ताकि आप उसके फिर क्या हो जाते हैं, उसको ख़रीद लेते हैं और उसको लगातार उसके कस्टमर भी बने रहते हैं। क्यों? क्योंकि वो लोग अच्छी अच्छी स्कीम प्रोवाइड करते रहते हैं। तो क्या होता है, ये सारे के सारी चीज़ें क्रियान्वयन के अंतर्गत आती हैं, यानी कि दिमाग लगाने वाली चीज़ें, यानी कुछ आप क्रियाकलाप करते तभी अच्छी मार्केटिंग कर पाएंगे, अंधी नहीं लगा सकते इसमें। अब 113 में देखिए कहता है कि असत्य कथन का चयन करें। अब इसमें असत्य कथन जो है वो क्या है, तो वो देख लेते हैं बी वाला। यदि कीमत और उत्पादकों की आय सीधे अनुपातिक है तो मांग लोचदार है, ये यहाँ पर बोला गया है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। ठीक है, याद रखेंगे 113 का बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 114 में कहता है कि निम्न में कौन उप संस्कृति का सबसे अच्छा उदाहरण है। तो उप संस्कृति का जो सबसे अच्छा उदाहरण है वो कौन सा हो जाएगा, तो 114 में क्या है वो हो जाए एक धर्म। ये एक उप संस्कृति का सबसे अच्छा उदाहरण है, एक धर्म। बाकी आपका व्यवसाय, आपका विश्वविद्यालय, आपके करीबी दोस्तों का समूह, इन सब चीज़ें से क्या पता चलता है आपका नेचर, आपका बिहेवियर। लेकिन एक धर्म है वो उसके आपकी संस्कृति से जोड़ा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखिए 115 कहते हैं कि उदासीनता वक्र का अर्थ क्या है। तो उदासीनता वक्र क्या होता है वो उसका देखिए अर्थ क्या है बेसिकली। तो 115 में देखिए तो क्या हो जाएगा, वस्तुओं के दो संयोजन के उपयोग से समान उपयोगिता। तो वस्तुओं के दो संयोजन के उपयोग से समान उपयोगिता, ये उदासीनता वक्र का अर्थ होता है बेसिकली। क्वेश्चन नंबर 116 कहता है कि यदि कोई फर्म डैश का अभ्यास कर रही है तो फर्म अपने ग्राहक संपर्क कर्मचारियों और सभी सहायक सेवा के लोगों को ग्राहक की संतुष्टि प्रदान करने के लिए एक टीम के रूप में काम करने के लिए प्रशिक्षण और प्रभावी ढंग से प्रेरित करेगी। तो यह फर्म कौन सा है, तो फर्म क्या अभ्यास कर रही है। तो क्या देखिए अब क्या होता है, इन सब चीज़ों में किस चीज़ का अभ्यास किया जाता है। तो 116 का राइट आंसर हो जाएगा डी, यानी कि आंतरिक विपणन, जो आपका इंटरनल चीज़ें हैं उन पे ज़्यादा ये इसमें फोकस किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 117 कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा पहलू स्थायी पूंजी को कार्यशील पूंजी से अलग करता है। स्थायी पूंजी और कार्यशील पूंजी, यानी कि जो पूंजी आपके घर में रखी हुई है, अलमारी में बंद है, बक्से में बंद है, उसका वो स्थायी पूंजी है, उसको आप किसी को दे नहीं सकते, कोई ले नहीं सकता। लेकिन जो कार्यशील पूंजी का मतलब क्या होता है, जो मार्केट में लगी है, जो आपकी चल रही है, तो क्या उसमें नफ़ा और नुकसान दोनों की यहाँ पर जो है बात करी जा सकती है, तो वो आपकी कार्यशील पूंजी है। वो कहता है यहाँ पर कि इसको कौन से अलग करते हैं, तो देखिए अगर पहला हो जाएगा वे कितने उत्पाद चक्रों में भाग लेते हैं। फिर कहता है यहाँ पर समय की अवधि जिसके बाद उन्होंने बदल दिया जाता है, जिस तरह वे अपने मूल्य को नए उत्पादन तक पहुंचाते हैं। तो ए सी डी यही आपके तीन इसमें सही हो जाएंगे, बाकी यहाँ पर आपके जो बी वाला ऑप्शन है वो गलत है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखिए 118 कहता है कि बाजार वितरण श्रृंखला के सदस्यों से बने होते हैं, तो कौन सा बाजार जो है वितरण श्रृंखला के सदस्य बने होते हैं। अब देखिए 118 का राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो आपका सी हो जाएगा। जो चैनल बाजार होते हैं वो वितरण श्रृंखला से जुड़े होते हैं। चैनल का मतलब क्या है, देखिए आपस में जुड़े होते हैं। वितरण श्रृंखला जैसे ना डिस्ट्रीब्यूटर होते हैं, तो डिस्ट्रीब्यूटर क्या होते हैं, विपणन बाजार वितरण श्रृंखला से जुड़े हुए होते हैं, तो चैनल बाजार इसको कहते हैं, याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर 119 कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है, तो इसमें कौन सा कथन गलत है, तो 119 को अगर ध्यान से देखिए तो क्या हो जाएगा आपका बी वाला कि एकाधिकार प्रतियोगिता में सजाती उत्पादों के कई विक्रेता शामिल हैं, तो यहाँ पर गलत है। 119 का राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका बी हो जाएगा, नहीं एकाधिकार प्रतियोगिता में सजाती उत्पादों के कई विक्रेता शामिल हैं, तो 119 का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा, ये गलत है। क्वेश्चन नंबर 120 कहता है कि बाजारों में विभिन्न प्रकार के लाभ और गैर लाभकारी एजेंसियां और स्कूल जो समाज के लाभ के लिए सामान्य वस्तुएं एवं सेवाएं प्रदान करते हैं, तो 120 का राइट आंसर क्या है, वो आपका हो जाएगा डी, वो होते हैं इंस्टीट्यूट, यानी कि संस्थागत बाजारों में जो संस्थागत बाजारें होती हैं विभिन्न प्रकार के लाभ और गैर लाभकारी एजेंसियां और स्कूल जो समाज के लाभ के लिए समान वस्तुएं एवं सेवाएं प्रदान करते हैं, तो 120 का ये राइट आंसर हो गया। अब चलिए ले लेते हैं जो हमने प्रश्न छोड़े थे रीजनिंग के उनको।
तो गाइस हमने यहीं से छोड़ा था, चलिए हम इसको कंटिन्यू करते हैं। तब देखिए थर्टी टू में कहता है कि तिहत्तर बच्चों की कक्षा में अनुज का स्थान ऊपर से तेईसवां है, तो उसकी नीचे से स्थिति क्या हो अब तिहत्तर बच्चे टोटल में हैं और ऊपर से तेईसवां स्थान है, तो तिहत्तर में से क्या करेंगे हम माइनस कर देंगे तेईस को, और उसके बाद क्या करेंगे नीचे की स्थिति क्या होगी। अब जब माइनस करेंगे देखिए तो अनुज भी अनुज का स्थान है, तो यहाँ पे एक प्लस इसमें करेंगे तो क्या हो जाएगा आपको इक्यावन राइट आंसर यहाँ पर आ जाएगा, डी इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे अगला देख लेते हैं, तैंतीस में है और चौंतीस में है, क्या ये इसमें दो आपके प्रश्न है किस चीज़ के, वो है आपके रिलेशनशिप के। रिलेशनशिप को मैं नहीं करूँगा, सिर्फ और सिर्फ आप करेंगे। तो तैंतीस में इस रिलेशनशिप को आपको सॉल्व कर लीजिए और यहाँ पे चौंतीस का इस रिलेशनशिप को आप सॉल्व कर लीजिए। चलिए मैं आंसर बता देता हूँ आपको। तो तैंतीस का इसका राइट आंसर आएगा यहाँ पे पिता, और चौंतीस का राइट आंसर क्या आ जाएगा, वो आपका आ जाएगा भाई। तो इनको सॉल्व जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि देखिए यहाँ पर ये थोड़ा सा आ, जो है स्पेस ज़्यादा मांगते हो, फ़ोन में इतना स्पेस होता नहीं है बेसिकली। तो जल्द ही बोर्ड वगैरह लग जाएगा तो आपको बहुत अच्छी अच्छी क्लासेस मिलेंगी।
क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देख लेते हैं पैंतीस कहते हैं कि दिए गए विकल्पों में से कौन सा एक अलग है। तो बोला कि इसमें कौन सा विषम है विकल्प, वो छांटना है। तो अगर पैंतीस में अगर आप ध्यान से देखिए तो कहते हैं F G H A B C D U V W, लेकिन यहाँ पे जो सी है इसमें क्या है प्लस टू का डिफरेंस है, यहाँ पे सी डी ई है, फिर यहाँ पे ई एफ जी है, तो यहाँ पे प्लस टू का, इसमें सिर्फ A minus plus one plus one चल रहा है, ठीक है, सब में पहले में भी है, लेकिन यहाँ पे सी में क्या है प्लस टू प्लस टू चल रहा है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस देखिए, मैंने बहुत बार इस प्रश्न को कराया है और बोला है आपसे रट लीजिएगा। तो क्या कहता है कि एक दिन में एक घड़ी की सुइयाँ आपस में कितनी बार मिलती हैं, तो इसका राइट आंसर बाईस हो जाएगा। सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ और सिर्फ आपको रटना है, ये रट लीजिए क्योंकि ये हमेशा काम आएगा, ज़िंदगी भर आप एग्जाम देंगे, ज़िंदगी भर ये प्रश्न आपका पीछा नहीं छोड़ने वाला है। क्वेश्चन नंबर सैंतीस कहता है किसी निश्चित भाषा में यदि ब्रेक्स को इस तरीके से लिखा जाता है और यहाँ पे क्लच को इस तरीके से लिखा जाएगा तो व्हील्स को हम किस रूप में लिखेंगे, ये आपको यहाँ पे बताना है। अब यहाँ पे देख लेते हैं क्या हो जाएगा। अब इसको अगर ध्यान से देखिए तो बी को क्या किया गया है, बी को ए से कोड किया गया है, फिर, फिर यहाँ पे क्या हो जाएगा आपको इस तरीके से, फिर आर को क्या किया गया, A P Q R S T, ठीक है, पी क्यू आर। अब यहाँ पे देखिए आर को यहाँ पे किया गया है, एक पीछे ले आए, तो मतलब क्या है जो आपके पहले तीन हैं ना वो यहाँ पर क्या किए गए हैं, ये आपको जो अल्टरनेट है इसमें ए पी और एक्स से कोड किया गया है, ठीक है। इस तरीके से आप इसको कर सकते हैं। ये वाला है आपका, थोड़ा सा यहाँ पे ट्रिकी है लेकिन मैं तो ज़्यादा दिमाग लगाया घुमा फिरा के। तो सैंतीस में अगर इस तरीके से आप करेंगे राइट आंसर आपका डी आ जाएगा, T V N F G. अब यहाँ पे देखिए अड़तीस में कहते हैं तो कहते हैं कि नेम को इस तरीके से कोड किया गया है, तो एन में माइनस वन किया गया है, ए में माइनस वन किया गया है, एम में माइनस वन किया गया है, ठीक है। तो इस तरीके से माइनस वन माइनस वन आपको कर लेना है। तो अड़तीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो आपका ए हो जाएंगे, बी के जेड एच एल इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तो क्वेश्चन नंबर चालीस कहता है कि यदि गुलाब को पॉपी कहा जाता है, पॉपी को लिली कहा जाता है, लिली को कमल कहा जाता है, कमल को गैलीडियो कहा जाता है, फूलों का राजा कौन सा हो जाएगा। तो गए देखिए चालीस का आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, पॉपी हो जाएगा, ठीक है, पॉपी हो जाएगा फूलों का राजा, क्योंकि यहाँ पे देखिए किसको कहा जाए, पॉपी को लिली कहा जाता है, पॉपी होता है फूलों का राजा, तो इसका राइट आंसर पॉपी हो गया। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे इकतालीस कहता है कि सेना के कार्मिकों में एक हज़ार से आठ की मृत्यु हो जाती है, किंतु नागरिक जनसंख्या यह प्रति एक हज़ार में बीस है। इस कथन से निम्नलिखित में कौन सा निष्कर्ष निकाला जा सकता है। तो इसमें जो निष्कर्ष निकल सकता है वो कौन सा है कि सशस्त्र बलों में जीवन गुणता सूचकांक बहुत ऊंचा है। देखिए यहाँ पे क्या कि सशस्त्र बल सेना में जो मृत्यु हो रही है एक हज़ार में से आठ की हो रही है, और जनसंख्या की जो है नॉर्मल आम नागरिक हैं, सिविलियन है, उनकी एक हज़ार में से बीस मृत्यु हो रही है। तो इससे मतलब क्या निकलता है कि उनका जो जीवन गुणता सूचकांक है, लाइफ एक्सपेक्टेंसी जो है उनकी वो ज़्यादा अच्छी है, तो यही इसका निकाला जा सकता है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखिए बयालीस कहता है कि दो निष्कर्षों के बाद नीचे दिए गए कथन को पढ़ें। अब कहता है कि सिर्फ मरी हुई मछलियां ही बहाव के साथ जाती हैं। फिर अब ये कथन था, अब देखिए धारणा, धारणा कहता है कि जीवित मछली कभी प्रभाव के साथ नहीं जाएगी, किसी व्यक्ति को खुद सोचकर निर्णय लेना चाहिए। तो बयालीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा, केवल यहाँ पर धारणा दो अंतर्निहित होगी कि किसी व्यक्ति को खुद सोचकर निर्णय लेना जाना चाहिए, ये इसका धारणा सही हो जाएगी, बाकी यहाँ पर पहली गलत हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर बयालीस का राइट आंसर ये था। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देख लेते हैं तैंतालीस में कहते हैं कि ये आपको यहाँ पे देखिए क्या कहते हैं कि ए और बी, सी और डी के बच्चे हैं, ए लड़का, ये भी आपका रिलेशनशिप का है, तो इसको भी आप अपने अकॉर्डिंग कर लीजिएगा, वीडियो पॉज करके आराम से सॉल्व कीजिए। अब यहाँ पे देखिए चवालीस में कहता है कि छब्बीस के बाद उनतीस हो गया, उनतीस के बाद तैंतीस हो गया, तैंतीस के बाद यहाँ पे अड़तीस हो गया। तो अब यहाँ पे किस तरह देखिए छः में तीन जुड़ गया ना, छब्बीस में तो उनतीस हो गया, उनतीस में चार जुड़ गया तैंतीस हो गया, तैंतीस में यहाँ पर क्या जुड़ गया पाँच जुड़ गया, अब अड़तीस में छः जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा आठ छः, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका बयालीस राइट आंसर हो जाएगा, माफ़ कीजिएगा बयालीस नहीं चवालीस, आठ छः ठीक है, यहाँ चौवालीस राइट आंसर का हो जाएगा, चौवालीस का राइट आंसर हो गया। तो गाइस यहाँ पे हमने लगभग सारे प्रश्न ले लिए हैं। तो गाइस इस Practice set में थोड़ा यहाँ पर इनकी गलती ये है कि इन्होंने क्या है रीजनिंग के प्रश्न बहुत ज़्यादा डाल दिए, इतने एग्जाम में आपके पूछे नहीं जाने वाले हैं। तो I hope ये Practice set आपको अच्छा लगा होगा। मैंने बहुत सारे प्रश्न यहाँ पे कराए, तो उम्मीद है आपको लगभग सौ के प्रश्न हमने आसपास कराए हैं। तो ये आपको Practice set कैसा लगा, इसके प्रश्न कैसे लगे ज़रूर बताइएगा कमेंट में। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।